नवह स्टbourg मित्रूं आप सभी खास ंवह स्वागत है और आज हम करेंगे इसे आप फेमर्स भी कह सकते हैं नोटोरियस भी कह सकते हैं कोटा सिंड्रोम के बारे में कोटा राजस्थान का एक शहर जहांपर देश वर से पृतियोगी परिक्षाओं की तयारी करने के लिए बच्चे जाते हैं, वहाँ पर बड़ी दाद में हमें आत्मत्या के मामदे पशले कई सालों से सामने आ रहे हैं और इस साल 2023 में प्रती माह आस्तन तीन चात्र यह चात्राएं माहाँ पर करए हैं से लेकर पूरी देश में चिंता का महोल भी है और समस्या यह है कि इस दिक्वत है कोट tra vão इस लगातार विकराल होता जा रहे हैं लोग जादा से प्रतियों की घटनाएं भी काफी बड़ी संख्या में बढ़ रही है तो आज हम इस विशे में चर्चा करेंगे और थोड़ा एक विस्तार से प्रतियोगी परिक्षाओं का माहोल शात्रों पर जो दवाफ पड़ता है उनके परिजनों को क्या करना चाहिए इन सारे विश्यों पर थोड़ी सी चर्च जी है अनीजी आपका बहुत-बहुत स्वागत है धर्मशाला अधारत धर्मशाला जो इमाचल प्रदेश में धर्मशाला अधारत सादो संभ नावक एक स्परिच्छल ऑर्गनाइजेशन एक अध्याविक संस्था के फाउंडर भी है दुनिया भर में उच्छ तरिये जो संस्थान है, कॉर्परेट जगत है, वहाँ पर उनकी टॉक्स लगातार होती रहती हैं, लेट दा मट सैटल नाम से उनकी एक बहुत अच्छी पुस्तक भी है और कैसे हम भारत की जो अध्यात्मिक परंपरा है, उसको जो वर्तमान हमारी समस्याएं हैं या जो वर्तमान जीने में, उस द्रिष्टी से श्री अनीज जी की जो टॉक्स हैं, वो लगातार यूट्यूब चैनल पर भी उपलब्द रहती हैं, और तो आज हम चर्चा करेंगे श्री अनीज जी से इस विशे में, आनीज जी आपका बहुत-बहुत स्वागत है और आपका बहुत- जैसे मैंने कहीं पड़ा, कोटा फैक्टरी के नाम से भी इसको आजकल हम इस पर बात कर रहे हैं, देखिए सबसे पहले तो शिक्षा काल खाने जैसा विशे नहीं है, यह ऐसा विशे नहीं है कि आप एक तरफ से छातरों को काल खाने में इंपुट करते जाएं और वहां से पिनिश प्राड़क्ट आता जाएगा, कोटा या ऐसे ऐसी जगाएं, ऐसे इंस्टिटूशन बन गए हैं जो शिक्षा को फैक्टरी की तरह चलाते हैं, तो शिक्षा कभी फैक्टरी की तरह तो नहीं चल चाता, अगर हम इंडियन नॉलिच सिस्टम्स में देखें, बहुत फोकस करते थे, हमारे गुरु जन, हमारे रिशी जन इस बात पे बहुत फोकस करते थे कि व्यक्ति का विकास हो, सिरफ किसी एक विशाय पे नहीं, सिरफ किसी एक चीज के प्रती नहीं, स्किल सेट बेस्ट एजूकेशन होती थी, बट उसके साथ में हर बहुत specific education को देख रहे हैं और दूसरा हमने इसको factory syndrome बना दिया है शिक्षा तो मानव जीवन के विस्तार का विशय है शिक्षा मानसिक बुद्धी के विस्तार का विशय है रिदय को खोलने का विशय है मैं कैसे बहतर व्यक्ति बन पाऊं शिक्षा इसका विशय है शिक्षा FATURE का विश्य नहीं है तो ये मेरे देखे अरुनंजी ये मूल में ये समस्या है हमारा जो दृष्टी है शिक्षा के प्रति वो बहुत संकीर्न हो गई है और जब भी किसी भी चीज के प्रति हमारी दृष्टी होलिस्टिक की बज़ाए संकीर्न होगी विवस्था पे ये प्रश्ण है ये हमारे समाज की विवस्था पे भी एक बड़ा प्रश्ण है और इसको बहुत गंबीरता से लेना चाहिए we just cannot हम इसको ignore नहीं कर सकते हैं हम इसको ignore नहीं कर सकते हैं जी अरुन जी इस विशे पर तो हम अभी जो आपने बात कहीं इस पर थोड़ा और भी विस्थार से बाद में चर्चा करेंगे पर जो immediate क्योंकि ये मूल भूत परिवरतन हमारी शिक्षा विस्था में आवश्यक है और एक जिसे आप कहते हैं कि behavioral change जो है वो society के level पर भी अपेक्षित है जिसको भी बहुत लंबा समय लगेगा लेकिन अगर हम एक immediate थोड़ा सा respite जो हमारे students को चाहिए या जो लोग इससे सफर कर रहे हैं कोटा में देश के अन्य ऐसे स्थान जहां पर की प्रतियों की परिक्षाओं के लिए इसी तरीके का एक माहूल होता है जैसे दिल्ली में भी जो देश की राजानी मुखरजी नगर है तो इस तरीके की तो एक एक अजीब किस्म का जो है वो दबाव जो है और एक अजीब किस्म की उदासी और च्छाई रहती है जो है जो आप उस इलाके में भी निकलते हैं तो तो ये जो कोटा और अन्य प्रतियोगी परिक्षाओं के परिक्षारती, कोटा में रहने वाले और अन्य प्रतियोगी परिक्षाओं के जो परिक्षारती हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, वो कैसे इस दबाव से चुटकारा पर दो तो कुछ बाते हैं इस पहरों जी, पहला नियम देखते हैं, देखिए सब कुछ हम जीवन को देखें तो उससे सीख सकते हैं तो प्रेशर यानि दबाव जीवन का नियम है, यह जीवन के विरुद नहीं है एक एक्जैंपल के रूप में आपको बताता हूँ, धारण देखे मानव शरीर में कुछ लीटर खून है, यह खून हमारी नाडियों में घूम रहा है, 24 घंटे इस खून का एक सर्टेन दबाव है, जिसको हम बोलते हैं बलड प्रेशर अगर यह दबाव जरूरत से ज़्यादा बढ़ जाए, यानि हाई बलड प्रेशर हो जाए, तो आदमी को ब्रेन स्ट्रोक होता है मगर अगर यह दबाव जरूरत से कम हो जाए, तो यह हार्ट अटैक देता है यानि दबाव बढ़ गया तो भी तकलीफ देगा दबाव कम हो गया तो भी तकलीफ देगा ग्रोथ में ये एक certain balance दबाव जरूरी है तो ये पहली बात कि दबाव हम against ना हों दबाव के कुछ दबाव जरूरी है हमें जीवन में आगे बढ़ाने के लिए पहली बात दूसरा हमारी पूरी शिक्षा में या अभी जब मैं immediate student से मिलता हूँ आपने एक उदासी शब्द यूज किया पूरी शिक्षा में कहीं उत्साह नहीं दिख रहा है हमारी पूरी शिक्षा परणाली में exuberance एक शब्द होता है वो exuberance वो उत्साह नहीं दिख चा शायद इसके लिए कुछ हद तक शिक्षग यानि teachers भी responsible हो सकते हैं पूरी विवस्था तो है ही बट teachers पे भी कुछ responsibility डाली जाती है अब आता है immediate respite की आपने बात की देखिए जैसे मैंने बोला दबाव तो जीवन का नियम है बट अगर आपको हम यही ना सिखाएं कि कौन सा भोजन करने से आपके रक्त का दिवाव नियंतरित रहेगा तो आप कैसे manage करोगे आपको high blood pressure या low blood pressure होगा तो हमें आपको सिखाना होगा कि यह particular आप भोजन करेंगे इस तरह की जीवन पर नाली होगी आपकी तो आपका दबाव एक certain range में रहेगा As an immediate respite आज हमें इन बच्चों को बहुत targeted way से हमें कुछ इनको sessions देने चाहिए कुछ इनके लिए हमें लिखना चाहिए या regular इनके साथ interactions होना चाहिए जहां बहुत focus तरीके से हम इनको सिखाएं, इनको बताएं, इनको engage करें एक positive dialogue में और सिखाएं कि इस दबाव को, जीवन के दबाव को कैसे manage करना है और बहुत सारी विदिया है देखे भारत में तो इतनी विदियों पे काम हुआ कि जहां आप दबाव को सिरफ manage नहीं, nullify भी कर सकते हैं जैसे मैं अगर हम कृष्ण का और गीता का उधारन लें, युद्ध की परिस्थिती है, अर्जुन के उपर भयंकर दबाव है उनको एक सेशन दे रहे है और उस सेशन में बता रहे हैं सिखा रहे हैं, समझा रहे हैं कि हे अर्जुन दबाव तो जीवन का नियम है इसको manage कैसे करना है तुम में तो उसमें ग्यान का सहरा लिया यानि conversation का सहरा लिया उसमें कुछ विदियों का भी सहरा लिया कि अर्जुन तुम ऐसा ऐसा करोगे तो तुम इस दबाव को manage कर लोगे इसको access नहीं होने दोगे इसको जरुवत से ज्यादा नहीं होने दोगे तो मेरे देखे अरुन जी हमें बहुत immediate जरूरत है इस समय ये कि हम इन students के साथ इन institutions के साथ engage करें और कुछ विदियां, कुछ techniques, कुछ sessions के माध्यम से इन students को equip करें कि जीवन के दबाव को positively कैसे लेना है so that ये life negative ना बने ये मुझे जीवन को और सुन्दर तरीके से और successful तरीके से और उत्साहित तरीके से जीना सिखाओ so this techniques ये विदियां हमें सिखाने की जरूरत है ये conversations हमें बहुत important conversations करने की जरूरत है at an immediate level जी ऐसी कोई एक ऐसी विदि अगर आप share करना चाहें जो एक तरीके से आप कह सकते हैं कि अभी अगर जो भी हमारे करें और चाहे वो कोई scripture हो जिसको पढ़ना है या कोई सांस लेने की विदिया योग का कोई particular तो कोई ऐसी चीज जिससे की हाला कि मुझे लगते कि इस पर हम एक विस्तार से अलग से session करेंगी कि क्या-क्या विदियां हो सकती है और मैं दरश्मों को बता दूँ कि हमारे सादो संग के जो YouTube चैनल है उसके उपर आप इस पर कारी कई विदियों के बारे में जानकारी उपलब्द भी है तो आप वो जानकारी ले सकते हैं लेकिन फिर भी students के लिए अगर आप कुछ कोई ऐसी विदि बताना चाहिए या कोई एक विक टिप जिसको आप कहते हैं अरुन जी मेरा observation जब मैंने बहुत कुछ चातरों से बात की या उनका life style देखा तो ये classes में जाते हैं उसके बाद आके बंद कमरे में बैठके अपना जो भी पार्टे करम का अध्यान करना है वो वो करते हैं देखे यूथ एक ऐसा समय है अच्छली पूरी life एक ऐसा समय है जब आपको अपने शरीर का बहुत उप्योग करना है अब कुछ टिप जैसे मैं दो तीन कुछ चीजों की बात करता हूँ कभी भी आप बहुत स्ट्रेस में हैं तो आप दौर लगाने चले जाएं आपके जितना स्ट्रेस बिल्ड़ अप कर ली आपने यहां पे वो सब पसीने के और सांस तेज़ लेने के माद्यम से रिलीज हो जाएगा दो चीज़ें इसमें बहुत इंपॉर्टन्ट है अरुन जी सभी चात्रों के लिए पहला आपका शरीर रोज इतना एक्टिव हो दाइट आपको पसीना निकले इस पसीने के साथ आपका बहुत सारा स्ट्रेस निकल जाता है दूसरा आप किसी भी विष्ष के नीचे किसी भी प्राकृतिक महौल में बैठके बस पांच मिनट आप गहरी सांस लेना शुरू करो लंबी सांस लेके उसको लंबे धीरे-धीरे गहरे छोड़ना धीरे-धीरे छोड़ना शुरू करो प्राणा यांकिए कि यह बहुत बेसिक विदी है पाँच मिनट में आप पाएंगे कि आपका स्ट्रेस रिलीज हो चुका सिस्टम से और माइंड एकदम फिर से अक्टिव और शार्प हो गया इतल जस्ट प्राइब मिनट और जो परिक्षारतियों के माबाप हैं जो उनके प कर और बहुत स्ट्रेस रहते हैं उनकी तो कहीं कोईवमीगा में चल्चा ही नहीं होती कि क्या वो भी एक दो उन ग bridge ofयों क्वेक्षय और क्योंकि देखते हैं कि उनके जो सिब्लिंग्स हैं उनके साथ बाई वहने तो वो किस त्रीके की परिस्थियों में रह रहे हैं किस तरीके से बहुत ज़्यादा दवाब का सामना कर रहे हैं और वो उस दवाब को शेर भी नहीं कर पा रहे हैं लेकिन तो ये एक जो है जो परीजन है जो है वो जो है वो उनको भी जो है मुझे लगता है कि काफी जो है स्ट्रेस की इस प्रतियों की परिक्षा की दोड़ में शामिल थे एक चीज अरुन जी जो हमने पोस्ट पैंडेमिक वर्ल्ड में एक्सपिरियंस हम कर रहे हैं कि फैमिलीज के बीच में कम्यूनिकेशन बहुत कम हो गया वो एक दूसरे के बारे में चिंता कर रहे हैं वो केर करना चाहते हैं बट यह जो शब्द है ना वर्बल कम्यूनिकेशन जिसको बोलते हैं वो बहुत कम हो गया है फैमिलीज के बीच में टेक्नॉलिजी का भी उसमें बड़ा रोल है यह कम्यूनिकेशन को रिवाइव करना होगा आप कभी भी देखेंगे पॉसिटिव है उस बात की टोन ऐसी नहीं है ओओ यह तो कलियर ही नहीं होता यह तो सब फेल होते हैं इसा टोन नहीं टोन जो हमें एक दूसरे को प्रोथ साहित करें जो एक दूसरे को जीवन की सकरात्मक दृष्टी दे जीवन के प्रति आप देखें अगर ये बात ही हम करने लगें ये डायलोग्स ही हम करने लगें भारत की तो परंपरा ही डायलोग्स की रही है कन्वर्सेशन्स की रही है तो सिर्फ स्टूडेंट्स का नहीं सिबलिंग का भी और उनके प्रिये जनों का भी parents का भी stress release हो जाएगा क्योंकि हम कहीं disconnected हो रहे हैं वानी हमें दी गई प्रकृती ने हमें वानी प्रदान की ताकि वानी से हम जुड सकें अगर वानी को छोड़ दिया conversation को छोड़ दिया तो ये जुड़ाव तूटने लग जाता it needs to be revived back बहुत बार में परिवारों में देखता हूँ एक जिजग सी है एक शरम सी है विशेहों पर बात करने के लिए कोई जिजग जैसा है I think उस सब को हटा के हमें फिर से एक community की तरह बात करना चाहिए आपस में और ये बहुत effective तरीका है ये stress को manage कर लेने के लिए for everybody I am saying जी जी और अब हम अंतिम प्रेशन लेंगे ये पहले प्रेशन का ही extension जो हमने शुरू में बात की थी कि overall आपको क्या लगता है कि हमें जो हमारी जो उच्च शिक्षा है वैसे तो क्योंकि मैं भी स्कूली शिक्षा को नहीं ले रहा हूँ क्योंकि कोटा में तरीके से जो है वो professional examination का और अभी आज हम इस विशे पे चर्चा कर रहे है बाद में स्कूली शिक्षा के विशे में भी चर्चा करेंगे पर जो उच्च शिक्षा है जिसको हम professional colleges कहते है medical engineering इस तरीके के और उसके लिए जितना competitiveness है और तो उसको क्या ये जो है इस इट healthy और यह हमें अपनी शिक्षा विवस्था में एक आमूल चूल परिवर्तन करने की आवश्यक्ता है और अगर है तो आपको क्या लगता है कि अगर इमानदारी से प्रयास किया जाए तो उसमें हमें कितना समय बोटे तोर पर जो है वो लग सकता है इस पूरे transition के phase में जी अरुन जी देखिए जीवन का नियम प्रतिस परदा नहीं है competition है नहीं जीवन का नियम आप प्रकृती में देखो सभी व्रिक्ष की different different प्रजातियां एक दूसरे को support करती है ग्रो करने के लिए सभी व्रिक्ष की जड़ों का भूमी के अंदर एक network बना हुआ है उस जड़ों के network के थूँ वो एक दूसरे का पालन पोशन भी करते हैं यानि जीवन का नियम competition तो नहीं हुआ जंगल में प्रकृती में हर species दूसरी species को support कर दी है मानव को छोड़के so competition is not यह life का formula नहीं है competition तो शिक्षा पर अगर आप देखें ICS शुरू किया Britishers ने Imperial Civil Services जो transition होते होते आज UPSC बन चुका है यह Britishers ने क्यों शुरू किया था हमें तोड़ा investigate करना चाहिए ताकि एक नौकरों की फोज खड़ी हो जो अंग्रेजी बोलते हो बट शोशन करने में वो ततपर हों लोगों का आज हम उसी को follow कर रहे हैं किस exam में कौन सी शिक्षा में हम cooperation सिखा रहे हैं दूसरे जो बदलाव की जुरूत है देखो अगर वो एक हमने कहानी सुनी थी ना वो एक खरगोश और कच्वे में एक race लगती है वो गलत है कहानी क्योंकि खरगोश और कच्वे में race लगनी नहीं चाहिए fundamentally wrong है ना वो दोनों की values दोनों की प्रतिभाएं अलग है अब आपकी प्रतिभा हो let's say एक entrepreneur बनने की आप एक सुन्दर व्यपार खड़ा कर सकते हो आप एक social enterprise खड़ा कर सकते हो वो प्रतिभा है let's say आपकी पर आपको हम डाल रहे हैं UPSC में तो ये तो गलत हो गया तो ये माबाब की भी responsibility है कि हम अपने बच्चों को observe करते रहें कि इसकी प्रतिभा क्या है ये teachers की भी responsibility है कि हम अपने students को observe करते रहें कि इनकी प्रतिभा क्या है और based on this हम अपनी कुछ शिक्षा की नीतियों में कुछ बदलाव करें competition की जगा इसको बदलना चाहिए cooperation से जीवन नकरात्मक नहीं है सकरात्मक है competition की tone ही नकरात्मक है cooperation की tone सकरात्मक है और भारत हमेशन से cooperative society रहा है competitive society नहीं रहा इसके मैं हजारों example दे सकता हूँ किसी और दिन इस विशे पे होँ गहरी बात करेंगे बट ये नीतियों में शिक्षा की नीतियों में ये बदलावाना चाहिए और अगर हम इस पे काम करें तो मेरे देखे पांच से दस साल में ये संभाव है अगर इस पे डट के काम किया जाए और ये आने वाले भारत की एक नई संदर चबी बना जाएगा ये शिक्षा तो उसकी जड़ है तो इस पे तो बहुत ही काम होना जाए है अरुन जी जी आपका बहुत बहुत धरनेवाद और जो आपने अंतिम बात कही कि अगले पांच से दस साल में हो जाएगा और मुझे ये विश्वास है कि कही नगे भारत में इसे लेकर जो है वो प्रयोग भी चल रहे हैं और कई सफल प्रयोग भी हो रहे हैं तो हमारे जो व्यूवर्स हैं अगर वो किसी ऐसे प्रयोग के बारे में जानते हैं तो वो ऐसे विशे हैं जिन पर कि आप श्रीय नीजी के साथ जो है वो चाहेंगे की चर्चा हो आप अपने प्रश्ण भी हमें बेश सकते हैं इस टंकला को हम जारी रखेंगे और जल्दी ही मिलेंगे एक नए विशे के साथ और तब तक उमीद करते हैं कि जो कोटा फैक्टरी है उस से या इस प्रकार के जो सिंड्रोम से जो प्रभावित हैं जो प्रत्योगी परिक्षाएं लेने हैं वो उनके परिजन उन्हें इस वीडियो से लाब मिलेगा आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे शेर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करे और जल्दी मिलेंगे एक नए विशे के साथ और श्रीय अनीजी जी से चल्चा करें एक बार श्री फिर से मैं श्रीय अनीजी का बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूं कि उन्होंने अपने मुलेवान समय में से ना समय निकाला और हमें इतना माल दर्शन दिया नमस्क नमस्टे अरुंजी दन्यवाद